बिस्मिल्ला इर्मान इर्रहीम असलाम अलेकुम फ्रेंट कैसे हैं आप लोग उमीद करती हूं आप लोग खैरे से होंगे आज मैं आपके लिए मतंजन जर्दे की रेसिपी लाई हूं जो शादियों में बनता है जर्दा मतंजन तो देखें पहले अज़ा में नोट कर लेते हैं कि मतंजन जर्दे में क्या क्या जाएगा अदेखें ये शेला चावन में लेकिया आधा घंडा पहले बिगो दिये तो बिगोणे में मैंने ये इलाईची इर्टीन इलाईची है एक डालचीन अगर तुकड़ा है दो लोंगे मैंने डाल कि इसको भीनने में जाएगा उपर से और जो फराई में जाएगा एक वो दिखने हैं अधोड़ा सा खोब्रा है किंश मिश थोड़ी सी धोके साफ करके रख लिये खुछ बादाम मेंने काट के रख लिये फिस नवी में चीव के रख लिया और यह भगार में छोटी लाइची और लौंग जा जाएगा चीनी है यह चीनी एक पाउ से थोड़ी कम चीनी है क्योंकि डेड़ पाउ मैंने सेला चामल लिये और यह आदा पाउ जितना मैंने घी लिया है क्योंकि गी से बनेगा मुतंजन जर्दा और अगर आप चाहें तो इसमें खुलाब जामन आते हैं छोटे-छोटे से कल तो देखें फ्रेंड कि मैंने मोतंजन-जर्दिट के लइस जो है यह बॉल होने रग दी है जिसमें इलाइची यह दाल्चीनी लॉं वो इसी के साथ ही बॉल करेंगे तो चलें अब नदे भी बॉल करतें राइस तो देखें तो पुरिश्वकित एमारे हमारे राइस बॉल बिल्कुल हर्दी मियाद के हमने ये मेवा खुराई करना है तो देखें प्रैंट ये मुझे मेवा जो है वो जादे दे तक खुराई निकरना है मेवा इसी तरह कच्छा ड़क्टा राच गशता है लेकिन अधा और अच्छा जाएका देगा देगा तो देखें प्रैंट मैंने मेवा सारा फ्राई करना निकाल लिए आब इसमें चीनी डाला दी है और इसके साथ थोड़ा पानी टालना है रखे हैं तारवाला नहीं बनाना है तो चीनी बुलने करें दूधार करते हैं तो देखे फ्रेंट जो मैंने चीनी बिगला है ती अब इसमें राइस डाल दिया है इसको थोड़ी ज़र हमने दम पे रखना फिर उसके बाद मैंने जो खलर वगरा है वो आयट करना है तो देखें फ्रेंट ये अचनी सब्सक्राइशे जो गये अब मैंने इसमें तुबवा अरंस यकारियमे वर्यूंस या करे नो भी हला के लिए तक स्टॉद यह बूस्वेल दोड़ा धिा भी स्ट्सक्राइशा-जश्थ कि मैंने इस साइड पर थोड़ा सा रेट कलर यह मेरे पास लिक्विट में था यह मैंने डाल दिया तो अब इसको हमने थोड़ी देर अवे पर दम पर रखना है कि आज पर अब यह दम अच्छा सा लग गया कलर के साथ अब इसके उपर मैंने जो मेवा है यह सब फेलाना है कुटी फुरुटी रखी थी यह भी मैंने इस पर डालना है कि दो मिनिट के बाद मैं आपको डिशॉट करकी दिखाते हूं बाकि इसमें जो खुए है मैंने वह उपर से डालना है कानिश के लिए तो देखें फ्रेंड यह मुतंजन जर्दा रेडी है शादियों वाला आप इस पर गुलाब जावन और चोटी सी चमचम आती कलरफूल वह भी आप डाल सकते हैं तो आप बनाएं इंशालला ताला मेरे स्टाइल से आपको बहुत पसंद आएगी यह रेसिपी भी अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीज कि अपने जितने अजीज़ और रिश्चदार हैं उनके साथ यह रेसिपी शेयर कीजिए और बेल आइकन ज़रूर क्लिक कीजिए ताके मेरी हर आने वाली नई वीडियो आपको फॉरण बिल सकें असलाम आले कुछ अ करते हैं उलके साथ कीजिए और रिया हैं उनके